अब जीव इश्वर के भेद के संबंध में ये प्रप्रण आरंब होता है श्रिष्टी प्रप्रण के अंतंत में भगवन भाष्टकार ने ये बात कही कि पिंड़ और ब्रह्मान्द की भी एक प्रतार की एकता है वो एकता कैसी है तो अवपाधिक उसका नाम है अवपाधिक उसका दर्टांद क्या है जैसे अंग की एकता अंगी से होती है दोनों में भेद भी है और दोनों में अभेद भी है इस प्रकार का एक संबंध का उल्लेख भगवान भास्टकार ने स्रस्टी प्रकरन का उपसंगार करते हुए किया अग उसी प्रकरन को आगे बढ़ाते हैं कि यह जो एकता अभी बताई अवपाधिक एकता तो एक बिलकुल तात्विक एकता भी है गुलिम्हाज यह जो संबंध का निर्वचन हो रहा है एकत्यो का प्रतिपादन हो रहा है वो किस के किस के बीच में है पिंड ब्रह्माइल के बीच में गुलिम्हाज नहीं यह जीव और इस्वर के बीच में है पहले क्या मुला गया था पिंड ब्रह्माण योगो आइक्यम संबूतम पिंड और ब्रह्माण के बीच में एकता सिद्ध हो गई लेकिन अब जो प्रकरन खाया है वो पिंड भीमाणी और ब्रह्माण ना भीमाणी के बीच का संबूतम भौतिक दृष्टी तो यही है कि एक पिंड है और वो ब्रह्माण के बीच है ब्रह्माण से ही पोशित होता है ब्रह्माण का ही अंग है ब्रह्माण के लिए है ब्रह्माण से जीवित है यह जो शरीर है वो पंच महावोतों के बिना रह नहीं सकता उसी से है उसी में है उसी को उसी से पुष्ट होता है और फिर उसी के लिए है यह तो बिलकुल भौतिक पांस हो गई लेकिन फिर इस पंच के पीछे जो पंच का अभिमानी बैठा है वो कौन है बोले वो तो मैं हूँ अभी क्या बात थी पिंड और ब्रह्मानी की बात थी अब अभिमानी की बात उठाते है पिंड का अभिमानी कौन है बोले वो तो मैं ही हूँ और ब्रह्मानी का अभिमानी कौन है तो बुले जो भी है उसका नाम है इश्वर उसी को प्रभु बोलते हैं उसी को इश्वर बोलते हैं तो पिंड बिना ब्रहमान में के नहीं रह सकता वो उसका हंग है लेकिन ये जो अभिमानी है पिंड बिना बिमानी उसका इश्वर के साथ क्या संबन्द है बोलते हैं इस संबन्द को ठीक से समझने के लिए पहले पिंड बिमानी के बारे में थोड़ जान लें पिंड बिमानी एक शब्द है उसके बारे में थोड़ा थोड़ा करके और जाने कि मैं का सोधन करें यहां दो लक्षन दिया आपने पढ़ा इसको स्थूल स्रीरा अभिमानी जीव नामात्मकम ब्रह्मा फ्रतिगिंबं भवती जीव नामात्मकम जीव नाम का तो अभिमानी का एक नाम दिया क्या नाम दिया कि जीव है इसके पहले जीव शब्द का उच्चारण आपको मिला नहीं था मिला था तब तो बोद में नहीं मिला आत्मा भी सुना अपने ब्रहु भी शब्द सुना अपने सत्थ भी शब्द सुना है न तीनों शरीर, तीनों अवस्था, पंच कोश, ये सब सुना लेकिन जीव शब्द अब आता है जीव नाम आत्मकम, जीव नाम का एक कोई है कौन है वो, बुल यही, स्थूल शरीरा भी मानी मनिक पिंदा भी मानी, स्थूल शरीर का जो अभी मानी है स्थूल शरीर के अनुसार अपने को पहचानता है स्थूल शरीर के धर्मों के रूप में अपने को अनुभाव करता है जैसे मैं अनुश्य हूँ, यवा हूँ, व्रद हूँ, गवर हूँ, श्याम हूँ, स्थूल हूँ, प्रोश हूँ जिसने स्थूल शरीर को मैं बनाया उसी के अनुसार अपने को जाना, अपने को पहचाना, अपने को महसूस किया स्थूल शरीर के साथ एक रूप हो गया, ऐसा विमान हो गया कि एक रूपता हो गई जैसे धन के साथ एक रूपता हो जाए, तो धन के बढ़ने से विक्ति अपने में वृद्धि का नुभव करता है घट जाने से कहीं कहीं नास का नुभव करता है ऐसे ही तो हम लोगों की स्थिती है कि स्थूल शरीर को चमकाया तो लगता है मैं ही चमक गया इस थूल शरीर आपके सायम से भजन से चमके तो स्वावत है उसका लेकिन भी फैशन परस्त हो कि आत्म विद्या मत करो तो पता चला कि फैशन परस्ती मन में गुसी पड़ी है तो फिर तो तत्वान उसंधान क्या होगा फिर वो नहीं चाहिए वो होता क्यों है क्योंकि अब इमान बहुत द्रड़ है और उसको द्रड़ ही करना चाहते है और द्रड़ करना चाहते है थूल शरीरा जिमानी एक लक्षन ये किया दूसरा ब्रह्मप्रतिविंबम जीवानात जीवनात्मकम सयव जीव यह जीव है प्राकृतिक रूप से स्वाभावी रूप से अनादी काल से अपने को पीस्वर से भिन्द जानता है भिन्द त्विन जाना थी क्यों बिन्द त्विन जानता है क्योंकि अपने में कहीं कहीं वो कंजोरी पाता है जब पिन्द का अभिमान होगा, स्थूल शरीर का अभिमान होगा तो उस इस्थिती में मुझको बाहर से सुरक्षा की जरूरत पढ़ते ही पढ़ती है उस समय मैं रक्षनी हूँ तो मेरा कोई रक्षक होना चाहिए वो बोले नहीं आप ही आप हो वो तो संतुष्ट कभी नहीं करेगा आप ही आप हो मने फिर मैं तो कहीं कहीं वल्लबल हूँ मैं तो कहीं कहीं कमजोर सा प्राणी हो और आपने मदद करने वाले का क्या किया मदद करने वाले का निशेद कर दिया अनिस्फरवाद क्या है मदद करने वाले का निशेद और मदद की जिसको आवश्रक्ता है वो वो है मदद की जिसको आवश्यक्ता है वो बच गया और मदद करने वाले को आपने उड़ा दिया अम्मरो नहीं चली अनिश्वरवाद तो यही है कि भोजन हटा दिया जाए और भूख वाला जो है वो रह जाए अनिश्वरवाद तो मारने वाली जित्या है माराज जब मुझे में रक्षणी यता भास्ती है कि मुझे तो बहुत सारे चीज़े चाहिए हम थोड़ा बहुत हाथ पर मारते हैं लेकिन ऐसे प्रसंग जीवन में आते ही रहते हैं जहां पर हमारे साधन हम को प्रियाप्त नहीं मालूम पड़ते हमारा प्रयास हम को प्रियाप्त नहीं मालूम पड़ता तब तब क्या आवश्यक्ता तो है साधन अपर्यापत है ऐसी दशा में क्या हमारे लिए सहरा क्या मुझे सहरा देने वाला है यही नहीं फिर तो भोती गड़बड़ है सहरा देने वाला उसमें चाहिए और है भी लबते चततक कामा मयई वबितान हितान तो प्रकृत्या स्वस्मात भिन्नत प्रकृत्या का मतलब क्या है स्वामभावी प्रूप से मददगार को मदद चाहने वाला क्या समझेगा अपने से भिन्न समझेगा आप मदद चाहने वाले हो प्रभू मददगार है एकर्त्या की बात तो ख़ाब में नहीं आ सकती इसको बोलते हैं प्रकृत्या ऐसी स्थिती में हो जहां पर संबंध में भिन्नता ही रदे को संतुष्ट करती है एक व्यक्ति गिर पड़ा तो जरूर चाहता है कि कोई ऐसा व्यक्ति आजाए जो मुझको उठावे बुले और कोई है नहीं आप खुदी उठो ये तो बड़ी निराशा की स्थिती तो उठाने वाला गिरे हुए से भिन होना चाहिए स्थूल शरीरा भिमानी जीव नामात्मकं ब्रहम प्रतिविंबं भवती सेव जीव प्रकृत्या स्वस्मात इश्वरम भिन्नत पेना जाना थे बहुत बड़ा वाक्य है गंभीर वाक्य है ये ज्यान रखना ये किसी का ये निन्दा वाक्य नहीं है ये एक स्थिती विशेश का सच है एक स्थर का सच है अब इसमें एक सब्द पर मैं आपका द्यान दिला देता हूं तो गंभीर हो जाती ये बाते क्या करें क्या बोलते हैं जीवनात्मकं जीवनामात्मकं ये जीव है ये क्या है बोले जानाती सब्द क्या लिखा जानाती जानता है किसको ना दितिया विव्यक्ति में कौन है इस्वरम क्यों इतना पढ़ें तो पैसा वाक्य बनेगा जीव है इस्वरम जानाती ये आपके बारे में कहा जा रहा है आपके बारे में भगवान मार्शिकार नहीं ये कहा कि आप सभी जीव लोग हां इस्वर को जानते हो और सब्द नहीं हम इस्वर को जानते हैं बोले भगवान के ही बोल रहे है वो गलत हो नहीं सकता आपके बारे में इतनी शोभन तिकपड़ी की गई है ज्यान तो दो कि जीव नामात्मकंबर्म प्रतिम सेव जीव यह जो जीव है सेव जीव है जानाती मन्ने पे नहीं लिखा अनुमानम करोती न जानाती ऐसा नहीं लिखा ऐसे बोल रहे हैं कितनी बड़ी बात सेव जीव है जानाती किन जानाती किन जानाती इस्वरम जानाती आप से पूछा जाए को ने में ले जाके क्यों महरा भास्र कार ने तो लिखा रै आम जानते हो इस्वर को बोले मुझे मालून नहीं, मुझे क्या मालून नहीं भास्र कार गल्ट हो सकते हैं एक गंदा हाथ मे लेके पूछना चाहिए बताने वाले को बोलने ही पड़े कि हाथई मुझे लगता है हम लोग के बारे में वहाश्रिकार का मुल्यंकन फोड़ा ज्यादा हो गया उन्होंने हम सब को ही कहे दिया सब इस्वर के जानकार लोग वेटे हैं जानाती कि एवल कमी है उस ग्यान में तो इतना है कि भिन्नक तो इन जानाती अन्यथा तो जानाती ये वह बड़ी टिपड़ी है मुझे तो नहीं लगता है कि मैं प्रभू को जानता हूं मुझे जानते हूँ आप जनाव जब आपके साधन अपरियाफ्त होते हैं और आवशक्ता मुभाए खड़ी रहती है उस समय जब आपके जीवन में अग्ञात स्रोत से सहायता उतरती है तो चाहे उसको आप अग्ञात को चाहे उसको आप अद्रिष्ट को चाहे उसको आप सैयोग को हाँ जे चाहे उसको आप बाई चांस करो चाहे आप उसको मने आप नाम चाहे जो मरजी तो लेकिन अपने और जगद के अलावा किसी एक ऐसी चीज़ को आप उस समय जानते हो मानते हो कि जो मदद कर सकता है जहां से मदद आई और आपकी आउशक्ता के अनुसार आई दुनिया में ये बात तो जांचनी चाहिए पहले अपने में जांचनी चाहिए कि क्या मेरा जीवन केवल मेरे और जगद से चल जाता है क्या दो ही तो चीज है मैं हूँ और मेरे सामने एक जगद है तो मैं अप्रोक्ष हूँ जगद प्रत्यक्ष है तीसरी चीज को मानने की ज़रुद क्या उसके लिए उपे प्रमाणी नहीं दिखता फिर ये इस स्वर के बारे में चर्चा क्यों होती है चाहिए आस्ती को तो भी चर्चा करेगा आस्ती को तो भी चर्चा करेगा ये तीसरा कहां से आया भाई न वो प्रत्यक्ष है न वो अप्रोक्ष है फिर ये कहां से चर्चा का विशय क्यों बनता है वो क्योंकि महराज जगत के साथ विवहार करते समय जीवन में ऐसे अनेक प्रसंगाते हैं जब हम को लगता है कि किसी अद्रिष्ट का बीच बीच में हस्तक्ष हो रहा है उस एक और किसी की भूमी का लगती है जब हजार वार कोई कारकर्म बनाने के बाद वो नहीं हो पाता या बिना कारकर्म बनाए कुछ हो जाता है जिसका नहीं हो पाता है वो कुछ में प्रैपोजेश Suddenly उसको God आता है क्यों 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 उसने वड़ी मेहनत करी flawless योजना बनाई अपने resources के हिसाब से बनाई सब कुछ किया and then suddenly एक कोई element बीच में आया वो कहता है यह क्या चीज़ है बीच में हमने खूब सोचा था कि यह हो सकता है यह हो सकता है सारी planning करने के बाद पिपिटाई हो गई एक कमजोर व्यक्ति विचारा उसके पास हावश्रिक्ता तो है कारिकरम कहां से बनावे साधनी नहों तो जहां रखना साधन के बिना योजना नहीं बनती नियम है यह प्रभु की क्रपा है साधन होना तब उद्धी में खुराफाद बहुत जगती यह प्लान है वो प्लान है वो फॉफ वो मैं अपना घर में यह पुराना हो गया इसको तुदा बदलना चाहता हूँ कुर्देव कहते थे जब कोई ऐसा बोलता था तो मैं जानता था कि इसका पर्स भारी हो गया इसलिए सदनली इसका कमरा पुराना हो गया गाड़ी छोटी हो गयी सदनली पहले तो साधन के बिना आप अपने भीतर देखके अनुभो करके देख लेना है जब साधन नहीं होगा रोजना के लिए कोई बुद्धी चलेगी नहीं ठीक है जब साधन होता है तब मुझे विश्वेजी करते हैं कि आईरन क्या इलेक्ट्रिकल आईरन चाहिए साधन होता है तब साधन जिसके पास नहीं हो तो हैं फुर्फुरा तिये बुद्धी आम है ब्रमचारी का तो अब ये सब फुर्फुराएंगे साधन हो योजदा बराई हमने फ्लॉलेस बनाई है फिर क्या पता चला वो फेल हो गया तो उम्हें लगता है कि परमात्मा जो है वो दिस्पोजिंग आफिसर है कि वो दिस्पोज करता है गौद डिस्पोजिंग बोलता है गरीब आदमी का बन जाए तो वो क्या बोलेगा बिगड़ी बनाने वाला हाँ वो नहीं कहता है गरीब निवाज उसने नहीं कहा कि गाड़ डिस्पोजिंग वो कहता है सुनी ली मैंने निर्बल के बल राम आकर ये भी उड़गार है पूछा जाए कि तुम देखा है वाले नहीं ऐसा लखता है सुना है मेरेशा जीवन में अगर व्यक्ति थोड़ा थोड़ा क्या जवरदस्ती भी पता चलता रहता है कि नहीं मेरे और जिगड़ के अलवाज एक अद्रिष्ट नाम की कोई चीज है और वो कैसी चीज है ही है इस दे इंकलिजन्स उसमें विचार चमता है वो हमको पहचानती है हमको जानती है हमारी जरूरत को जानती है बो लो जडात्मक नहीं है यही मतलब होगा नहीं है जडात्मक नहीं है हमको जानती है हमारी जरूरत को जानती है हमारे साधनों को जानती है जरूरत के समय को जानती है हाँ हमारे एक मित्र हैं चन्दीगड में प्रिंस्पल थे कि समझ लो आप इसको नोट में न लियाना अतर चला रिकार्ड हो बेई इसकी इस्वर की चर्चा दिल से होनी चाहिए बगवान बाशिकार ने आपको कई दिया जाना थी तो अब वो कभी किसी जमाने में कोई कारखाना बनाने कोसिस करी थी और बुरी तरह से फेल हो गए थी और तब से वो कबार की तरह चीज़ें पड़ी हुई थी कोई लेता भी नहीं था कई बार कोसिस करी एड़ दिया वो भूल भी गए थे कि हमारे पास ऐसा कुछ है अच्छा बड़े लड़की की सानी ते हुई अब घर के लोग और प्रिंसिपल लिगरी कॉलेज के प्रिंसिपल तो लोगों को मालूम नहीं के रिसोर्सेज और वो तो बहुत पक्के आती है बोले ये उत्सो मनाया जाएगा वो होगा ये बाजे बजेंगे ये पार्टी होगी और यहाँ जेब में मुझे कहना देगे मेरी जेब में तो बहुत ही कम पैसे थे कुछ तीस पचीस जार वो पैते सानी करनी थी इतनी बड़ी जो उन लोग गर में प्रपोच कर रहते बोले कैसे हो बाई ये किसको मना करूं जब तैय वह होगे न उस समय कोई आया उनके यां बोले वह आपका कारखाना पड़ा है वह हम लेना चाहते हैं सदनली इनके कान खड़े हुए बोले रे मैं कितनी बाई कोई लेनी नहीं है यां और उसमें अच्छा कासा पैसा दिया और बोले यही कारखाना चाहिए बस बिक गया और दूम धाम से साधी हो गई जब मैं गया तो रोने लगे भूले कलपनाती स्रोत से कोई विवस्ता होती है अब इसको मुरत्ता है पूरी हंड़ेट परसेंट आदमी की कि वो जब वो कहे हाँ जी कि मैं हूँ और मेरी दुनिया है तू और तेरी दुनिया के बीच में एक और है कोई और वो ऐसा है जो जानकार है जड़ नहीं है पत्थर पहाड नहीं है आप अपना जीवन देखो यहां पहुंचने का पूरा विवरन देखो जरा तब समझ में आ जाएगा एक मिनिट में समझ में आ जाएगा यहां तक पहुंचने में जहां तक मैं समझता हूँ हर विजयाती को अन्भववा होगा कि हाँ जी सब कुछ अपने किये नहीं हुआ होता ही नहीं क्या बात करता है तो इस द्रिष्टी से पूरी दुनिया के सारे मनुश्यों ने उस अद्रिष्ट को अन्भवव किया और उसका नाम रखा अन्भवव किया मैं बोल रहा हूं कल्पना किये मत बोलना बिल्कुल नहीं अन्भव किया आपको मदद मिली तो वो कल्पना करते हो गी अन्भव करते हो मदद मिली तु ठीक हो गए फिर बोलते हो कल्पना की कुछ थोड़े से मूर्ख मनुश्य अंदर से जुटलाते रहते हैं वो कहते हैं कि भैर के कारण मनुश्य के जीवन में इस्वर की कल्पना हुई थोड़े से मुल्खों का भी कुछ होना चीव अगवान ने हर तरह की विराइटी बना रखी यह नो गार्डन तभी खिलता है जब विराइटी हो तो यह लोग भी कुछ लोग निकलाते हैं भैर के कारण करतग्यता से भी घोर होता है जगती जब उसको मदद मिलती है ऐसे समय जब उसको कहीं कोई चारा नहीं दिखता है भै लगता है उसको मीरा को भै लगता था कृष्ण से नर्सी मेहता को भै लगता था भगवान से तो उनकी तो कितनी साधियां मजियां कराई भगवान नर्शी में तक मुनीब बन गए भगवान उनके कथा ऐसे सुनाते हैं लोग सु अनुभव करता है पूरा मानो समाद उस सत्ता का अनुभव करता है फिर उसका नाम रखता है कहीं अल्ला रखेगा कहीं खुदा रखेगा कहीं गौड रखेगा कहीं इस्वर रखेगा कहीं नामों से क्या लेना देना है किसका नाम रखते हो यह उसी अद्रिष्ट का जिसका जीवन में एक बार नहीं हजार बार अन्मो होता है बार बार अन्मो होता है उसका तुमने नाम रख दिया अच्छा जल्ब देखो इन नामों की पीछे कोई ऐसा है जो कहता है कि मेरा गौड या मेरा अल्ला सर्वग भी नहीं है बोलो कोई ऐसा है धर्ब जो अपने प्रभू को अल्पग्गी मानता हो यह एक ता क्या काउन्फरेंस भी थी इसमें यूएनो में एक बार प्रसाव पास हुआ था सब क्यों मानते हैं कि इस सब को सब मानू है क्योंकि तुम्हारी रग रग पहचानता है ऐसा तुम्हारा खुद का अनुभव है इसलिए तुमको लगता है कि ना ना उससे हम कुछ छिपा नहीं सकते किसने बता या छिपा नहीं सकते बोले मैं खुछ जानता हूँ यही तो संक्राशा जी कहा है तुम खुछ जानते हो यही बात तो भबवान ना शुकार कह रहे हैं क्या कह रहे हैं वो? जी वह इश्वरम जाना थी यही तो कह रहे हैं और क्या कह रहे हैं? क्या जोड़ बोलना उसके तो साम नहीं है सब यह मिया जी बोलेंगे और यह सादु बाबा भी बोलेंगे जानत ना और यह पोख भी बोलेगा कोई नहीं कहता मेरा इस्वर कमजोर है आया कभी सुनने कोई धर्म बोले मेरा आज पर इस्वर थोड़ा सा कमजोर हो गया डाइटिंग पर है सब ने क्यों समझ रखा है कि वो सरोशक्तिमान है क्योंकि ऐसा कुछ भी प्रसंग नहीं है जो वो हल नहीं कर सकता ऐसा मेरा भी इस्वास होता है जब वो अरेंडमेंट करता है तो पतानी केसे करता है सब चीज़े एकदम सेट हो जानती है हम करते हैं तो कुछ ने कुछ निकली रहता है बहाद सर्वशक्तिमान सर्वग्यन तयालू किसी ने का मेरा इस्वास प्रूर है आज तक कोई ऐसा विश्व धर्म सम्विलन हो के कोई प्रस्ताव बना नहीं है लेकिन सब लोग यहीं बोलते हैं इस्वार के बारे में नाम चाहे जितना अलग हो लक्षन सब का एक है यह लक्षन सामान केसे बना लेखो इसी अद्रिष्ट की अनभूती एक आदिवासी को भी होती है जब वो एक पत्थर पर कुछ सिंदूर चड़ाता है कुछ पानी गिराता है कुछ पत्ते चड़ाता है अखिर वो किस को संबोदित करता है अद्रिष्ट को वाओ मालिक साथ तो सबको मालू है दयालू है सरवक्त है सरवशक्तिमान है शमा करता है और दंड़ भी देता है वाओ बोले महरा ये दोनों कैसे चलेगा शमा भी करना दंड़ भी देना अब बोले वो जानता है कैसे क्या करना है जाना नहीं बोल सकता है बट है एसाही तुम कैसे इतना जोड से बोलते हो है एसाही अबे बोले मेरा अनुभव है अब हम क्या बोल सकते हैं इस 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 वाट आइ नो जब घीतर पिटाई होती है तब ही मैं जानता हूं कौन किस के हाथ में दंडा है उस पिटाई में जब कौमलता रहती है तो वो भी मैं जानता हूं कि हाँ जी दया है ने इस लिए छोड दिया उसे नारग जी को बानर भी बनाता है और बानर के वर लड़की को दिखता है बड़ा कमाल है और सब लोगों ने उनको नारग मुनी जाना और सब ने प्रणाम किया बेजती नहीं होने दिया अपने भक्त की किसको बानर भी बनाता है वो लड़की को और जो दो रुदरगन बैठे थे क्योंकि ज़रा टिपड़ी करने वाले भी दुशेगी है ना तीन आदम को नारग जी बनाता है बस बाकी पुरी सवा में उनकी इज़त बनी रहे उनको लगा यह जो मेरी इज़त हो रही है वो नारग जी की वज़े से नहीं हो रही है साथ में विष्णू रूप में इसलिए लोग प्रणाम कर रहे है बिगडी बना निवाला मालिक सेव जीवह सेव जीवह प्रकृत्या इश्वरम जानाती इंप्रूव क्या करना है आगे कितना बढ़ना है एक तो इस ज्ञान को थोड़ा सा तेजस्वी रखना है जगाए रखना है कि मेरा कोई मददगार मेरा कोई प्रभू है मेरा कोई सम्रक्षक है आस्त्रे भाव द्रड़ हो जाए निश्चिंतता बढ़ जाती है निश्चिंता बढ़ती है तो चिंता नहोता है ये कही साथ चिंता भी करो और चिंतन भी करो ये होता नहीं कोई आदमी चिंता करने वाला हो बोले मैं बहुत चिंतन करता हूँ तुम जूट बोलते हो और कुछ नहीं करते तुम्हारे दिमाग में चिंता बुजी बढ़िये चिंतन क्या करोगे है न रभू का आज़ रहे जब मिलता है तब चिंतन होता है क्यों जीवन में निर्भेता है क्या करें अखेले तपुन जी माराज के लास की बढ़ जाएंगे क्यों मालिक साथ तो है अब जरस्था तो हो जाती है तो ये भक्ती बढ़ानी चाहिए जांकरती बढ़ानी चाहिए फिर इस ग्यान में सुधार होना चाहिए क्या कमी रह गई ग्यान में बोले भिन्नत पे नजाना ती स्वस्मात जीव प्रभू को अपने से भिन्न जानता है ये जो भिन्नता के साथ जानकारी है ये कमी है किस में कमी है? ग्यान में कमी है उस जानकारी में थोड़ी कमी रह गई इसको पूरा करना है ये जो अंग अंगी संबन्द है न ये भी अभिन्नता का ही एक प्रहास है आप समिछ जो? क्योंकि पूरी भिन्नता यहां पर नहीं मानी गई क्या कहा गया? के रहे भाई, तुम तो प्रभू के अंग हो अच्छा, क्या مतलब है कहने का कि तुम प्रभू के अंग हो तो अंगी तो अपने अंग से प्यार करता ही है नहीं करता है आप अपनी उम्मी से हाँ जी एक एक अंग से प्यार करते हो वैसे मेरा प्रभू हाँ हाँ और मैं उससे दूर नहीं हूँ ये भाव बनाने के लिए संब्धन की पहचान कराई जाती है वो भी अबिन्नता की और बढ़ा हुआ एक एक कदम है अबिन्नता की और बढ़ा हुआ एक कदम है ये अंसांसी संब्ध अंगंगी संब्ध बोलते हैं तो यह जुन जानकारी की कमी आ गई न इसको हम बोलते हैं जीव की उपाली क्या बोलते हैं अंगलावा की देखो अबिद्यो पाली संब्ध आत्मा जीवई की अब देखो ये तीसरा लक्षण किया है फक्का वाला पहला लक्षण क्या था? सून शरीरा भिमानी आच्छा दूसरा ब्रह्म पतिविंबम अब बद्ध ये न करना की दोल पहले वाले गलत थे ना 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 ये तीसरा लक्षण है जीव तत्व को लक्षण करने का ये तीसरा लक्षण है बोले आत्मा जीवई की उच्च दे आत्मा को ही क्या मुलते हैं? जीव कहते हैं अब जो बहुत सज़ग साधक होगा ना तो उसको पीछे पूरा यारा जाएगा क्या आचारे बोल चुके हैं आत्मा सत्याम तरण्यत सर्वं ये और यहां कहा जा रहा है आत्मा जीवई की उच्च दे अब उसकी बेखो साधक जो होगा जानका सज़ग वो एकदम पीछे जाएगा बहुते हैं पहले तो आत्मा को इसा कहा था अब केते हैं आत्मा जीवई आत्मा कह सुरू तो किया था तब बताया था स्थूल सूष्म शरीराथ व्यतरितः पंच कोशा तीतः सन्न अवस्था त्रे साक्षी सच्चिदान दस्वरुपह अब ये कहा था सच्चिदान दस्वरुपह सन्न यह तिस्थती साद्मा ओ एकदम पीछे आगे जाना चाहिए उसमें कहा था सच्चिदान दस्वरुपह उसमें कहा था शरीरा प्यतरितः आत्मा यहां कहा जा रहा है स्थूल शरीरा विमानी जीव यह न मिला ना शास्त्र का अलोडन करना चाहिए यहां क्या कहा जा रहा है स्थूल शरीरा विमानी जीव ना मात्म कम और फिर उसी जीव को कहा कौन है वजीव बोले आत्मा जीवेटी उच्छते तो वहां तो स्थूल शरीर से वित्रिक कहा था यहां किसको कहा जा रहा है स्थूल शरीरा भी मानी आत्मा को जीव कहते हैं आत्मा को आत्मा कही है आत्मा को जीव क्यों बोलना बोले मूर्खता से ये जो आत्मा है वो अपने को जीव के रूप में अनवाव करता है ये मुर्ख का ही उसकी उपादी है अविद्या अविद्या उपादी ही सन्न आत्मा जीव इती अविद्या उपादी सन्न आत्मा जीव इती आत्मा तो आत्मा ही है लेकिन अविद्या की उपादी के कारण वो जीव के रूप में अपने को अनवाव करता है जीव के रूप में अनवाव करता है वाने क्या जो शरीर से वितरित है वो शरीर वाला अनुभव करता है जो अवस्था तरे का साक्षी है वो अवस्था वाला होके अनुभव करता है जो पंचकोष से अतीत है हाँ पंचकोष वाला होके अनुभव करता है बुले भराज ये सब कैसे हुआ, उन्हें एक ही से हो जाता है सब हाँ, वो है अलिज्या, अविद्यों का अदिस्टन, आत्मा जीवई की उच्च थे अब एक बार सरीर वाला बन गया, अवस्था वाला बन गया, कोश्वाला बन गया तब उसको मदद की जरूरत है तो मदद की जरूरत है, तो फिर मददगार उस से भिन होई जाएगा पहले आप अपने को इस स्थिती में ले आए जहां आपको मदद की जरूरत है वो आपकी मौली की स्थिती है क्या? बोले अगर शरीरा आप बेतरी तो हो तो जरूरत क्या है? बोलो अगर तीनों शरीर से भिन हो तो वो ऐसे तत्तो को किसकी मदद की जरूरत है? जरूरत ही नहीं है तो फिर जब मदद की जरूरत नहीं तो मददगार हाँ यह होता है इसलिए पहले यह मूर्खतावस जीवत तो सिद्ध हो गया इसके बाद सब सिद्ध होने लगता है क्या है वो? उसका नाम है अविद्या वो क्या है? वो उपादी है जीवत उपादी माने क्या? यह पारी महाशेक शब्द है इसको समझ लेना उपा समी पवर्तिनी वस्तुनी आधी यते स्वधर्मान की उपादी मने जो अपने समीत की वस्तु में अपने धर्मों का आभास करा दे उसको बोलते हैं उपादी यह वेरां की एक महत्रपुर्ण एक शब्द है इसको ध्यान है रतना अन्यथा प्रकाशन रूपे एक परिभासाई ची आई क्या बोलते हैं कि कोई वस्तु जैसी है उससे अन्यथा दिखने में एक वर्तु जैसी है वैसे से हटके कुछ अन्यथा दिखने में जो प्रयोजक है उस प्रयोजक को बोलते हैं उपादी यह एक मनुष्य है सरलसा उसके उपर लगा दिया अपने टोपी तो अब मनुष्य कहने की बजाए टोपी वाला ती टोपी वाला जो नाम पड़ा इसका प्रयोजक कौन है टोपी टोपी तो टोपी क्या होगी प्रयोजक अन्यथा प्रकाशन रूपे प्रयोजक किसी वस्तू को अन्यथा दिखाने में जो प्रयोजक है उसको बोलते हैं उपादी अब यहाँ देखो आत्मा है वो आत्मा नहीं दिखती आत्मा को अन्यथा दिखाया क्या अन्यथा दिखाया जीव रूप आत्मा को आत्मा न दिखा करके जीव रूप में जिसने दिखाया उस प्रयोजक का नाम पड़ा उपादी किसकी उपादी आत्मा की क्या नाम है उस उपादी का अविद्या यह आत्मा को मनुष्य रूप में दिखाया इसने थूल सरीर ने तो थूल सरीर क्या हुई आत्मा की उपादी हो गई एक स्फटिक लिंग है वो बिना रंग का है लेकिन निला दीता है जो स्फटिक है उसका अन्यथा प्रकाशन हो गया उस अन्यथा प्रकाशन का प्रयोज़क कौन है वो नीला फूल रखा है उसके पास नीला तो दिख रहा है नीली मा तो अन्य था रूप हो गई तो दिखी क्यों नीली मा क्योंकि नीला फूल वहाँ पास में किसी ने चड़ाया था तो उस नीले फूल की नीली मा का आभास हुआ किसमें स्पटिक शिविलिंग में तो जो रंगहीन स्पटिक शिविलिंग है वो अब नीला नीला दीटा है आया पकड़ना है तो इस अन्यता प्रकाशन का प्रयोज़क कौन बना फूल ये बोलो क्योंकि वो फूल हट जाए तो शिविलिंग जैसा है वैसा ही दीखेगा अन्यता प्रकाशन फिर नहीं होगा तो शिविलिंग का अन्यता प्रकाशन का प्रयोज़क है पुष्प इस लिए उस पुष्प को समीप वरती पुष्प को उप आधी है न समीप वरती पुष्प ये न कहना कि नीला फूल जो गार्डेन में लगाए हूँ वो बर्वान की ये न कर देना समीत वर्ती जो कुछ पर है जो प्रयोजक बन रहा है शिवलिंग को कुछ और दिखाने में उसको बुलते हैं उपाद ही कुर्सी पर बैठते ही जो घर में जिन से हम मिले थे मित्र थे वो अब वो क्या कहना लगे आफिस है तो वाँ उपादी बदली पहले मनुस्य थे अब अन्यथा प्रकाशन हो गया तो कहा जाता है ये इनकी उपादी है क्यों उपादी कहा जाता है उसको कुर्सी को अन्यथा प्रकाशन है उसी से नहीं अभी ध्यान दो अन्यथा प्रकाशन का प्रयोजक है तो ये सब ध्यान रखना अन्यथा प्रकाशन रूपे प्रयोज पहा उपादी इसी उच्चते ये बढ़िया प्रिवासा है पक्की है अब यहां अविध्या की उपादी से आत्मा का अन्यथा प्रकाशन हो गया क्या अन्यथा प्रकाशन हुआ? जीव भाव की इस्थिकी बन गई लाव है आत्मा प्रकाशित हो रहा है जीव रूप में प्रयोजब कोन है? अविध्या बैर्स पक्काव गया है आत्मा प्रकाशित हो रहा है जीव रूप में प्रयोजब कोन है? अविध्या बैर्स इसलिए अविद्या को उपाधी संग्या दी गई, आत्मा की उपाधी है, फिर बोलते हैं मायोपाधी सन इश्वर इती उच्छत है, अब देखो, उसी आत्मा का एक और नाम पड़ा, क्या नाम पड़ा, इश्वर, आत्मा सब्द की अनुवरती है, उपर से आ रहा है, उसी आत्मा का नाम पड़ा, इश्वर, बोले मराज, आत्मा को आत्मा क्यों नहीं कहते हैं, इश्वर क्यों बोलते हैं, ये तो अन्निथा प्रकाशन हो गया, पक्का है, अन्निथा प्रकाशन हो गया, जो चीज जैसी है वैसी ना होके कुछ और भासने लगे तो क्या होगा वो अन्यथा प्रकाशन होगा तो ये तो अन्यथा प्रकाशन हो गया इस अन्यथा प्रकाशन का प्रयोज़क कौन है बोले माया ना ज्यान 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 सतावधान मायो पाधी सन, देखो आत्मा में इस्वरत्व का दर्शन कराने का जो प्रयोजक है वो कौन है? माया और आत्मा में जो जीवत्व का दर्शन कराने का प्रयोजक है वो? अविद्या, ये वो पाधी दो हैं मायो पाधी सन इश्वर इती उच्छते माया सब्द का अर्ष्टव आप जानते हो इस ग्रंथ में छोटा सा आजाए क्या है वो ब्रह्मा स्रया सत्वर जस्तमो उनात्मिका माया अस्ति इसलिए मैं कहता हूँ ग्रंथ याँ हो जाए तब आपको कनेक्शन होगा आगे पीछे तब ग्रंथ जिस तरह से खुलता है वैसे कभी नहीं खुलेगा आपको क्या दोना चाहिए तो जब यहां कहा मायो पादी सन तो माया सब्द तो यहां explain हो चुका है क्या है वो त्रिगुनात्मत है और किस पर आस्रित है ब्रह्मास्रत है अब देखो मज़ा ब्रह्मा पर आस्रित हो करके ब्रह्मा की उपादी बन गया लए यही पजियत है ब्रह्मा को आस्रित आस्रे बना करके दम्मा सृता हो करके अपने ही आस्रे ब्रह्म की वो क्या बन गई? उपाधी बन गई प्रियोजक बन गई किस बात में प्रियोजक बनी? उस आत्मा को इस्वर दिखाने का प्रियोजक बन गई अब वो सच्चितारंद ब्रह्म नहीं लगता? अब क्या लिखता है? सरवग्या सरवशक्तिमान लेह लो करता धरता संगरता सरवग्या पकरतो सरवशंगार करतो देखाओ सरवश्च्टितो सरववग्टरतो हमारती हम करते हैं जो सच्चिदा दंद प्रभू है उनमें इश्वरत्व दर्शन कराने का जो प्रयोजब है उसका नाम है माया वो किसकी उपादी हुई? वो ब्रह्म की उपादी हुई इश्वरत्व दिखाने के लिए तो ऐसा भी बोलते हैं जीव की उपादी ये बहुत सही बाक्ते नहीं है फिर भी बोलते हैं जीव की उपादी है अविद्या इश्वर की उपादी है माया इश्वर की उपादी नहीं है इस उपादी के कारण अबिद्या उपादी तो ब्रह्म की है ये पगड़ मैं है जीव की उपादी अविद्या थोड़ो है बलकि अविद्या की उपादी से कारण हाँ आत्मा जीव भाजता है इसलिए आप लोग दोनों को समझना साधारा बात्चीत में ये ही बोलते हैं इश्वर की उपादी माया जीव की उपादी अविद्या तो दो उपादियां हो गई एक उपादी के जरिये ध्यान देना जरात एक उपादी के जरिये जब सच्चिदान को देखते हैं तो जीव भाजता है और दूसरी उपादी के जरिये उसी सच्चिदान को देखते हैं तो वो इश्वर माजता है भुले वारा ये बर्गला रखा है उपादियों ने भुले ये ये ही कहना चाहते है एक तर्थो को दो रूपों में दिखाने वाली दो उपादियां है अच्छा आगे इन निगमनवाद के है भई इसको ठीक ठीक पकड़ते रहना एवं उपादी भेदात तद तो भेदात नहीं क्या लिखा एवं उपादी भेदात जीव इश्वर भेद द्रिष्टि इस जीव इश्वर की जो भेद द्रिष्टि आई वो किसके भेद से आई उपादी भेद से न की उपाधी जिसके साथ लगी रहती है उसको बोलते हैं उपहित यही सब्द पकड़ो साथ साथ में क्या बोले मैंने उपहित जैसे अविद्या उपाधी है और आत्मा उपहित जैसे माया उपाधी है और आत्मा उपहित है तो अब ऐसा वाक्ति बनाएंगे उपहीत के भेज से ये भेज दृष्टी नहीं है किसके भेज से है? उपाधी के भेज से भेज दृष्टी है उपाधी भेजात जीवेश्वर भेज दृष्टी अब अगलावार के है यावत परियंतम दिश्ठती तावत परियंतम जब तक ये भेज दृष्टी बनी रहेगी भेज दृष्टी बनी रहेगी मैंने प्रियोजक विद्यमान है क्या प्रियोजक है? अविद्या है अन्य जब तक अविद्या बनी रहेगी तब तक आप शरीर वाले बने रहोगे तब तक आप अवस्था थ्रेड वाले बने रहोगे तब तक आप पंच कोष वाले बने रहोगे ये है अभी प्राय और जब ये वाले बने हुए हो तो पुनरप्पी जननम गोले जीवेश्वर भेद दृष्टी यावद परियंतम तिश्थती तावद परियंतम जनमन जनम मरना दिरूपम संसारो ना नीवर्तते संसार क्या है फुल फुल पत्ती माला संसार गोले चुपरहो उसका नाम है जगत ध्यान देना जरा बेदान्त में जगत अलग्ची है संसार अलग्ची संसार बने होता है संसरण क्या लिखते हैं देखो जनम मरना दिरूप क्रंथ देखो ग्रंथ जनम मरना दिरूप संसार है संसार का रूप क्या है हाँ नदी पहाण न बोल देना नदी पहाण को विरांत में जगत बोलते है और मेरा जो बार बार जन्म मरन जन्म मरन होता है उसको हम बोलते हैं संसार जगत की निवर्ति न करो किसी करो हाँ और छुट्टी करो जाओ भागो यहां से मैंने अपनी मुट्टी करो भाई बले बम ब्लास करके जगत को मुट्ट करेंगे यह मुसल्मानी कुल्चर है जगत को मुट्ट करने पर लगे हुए रे मालिक जम वरना जिरूप संसारों निवर्तते जब तक अविद्या क्यूपादी है शरीरा विमान है तब तक फिर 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 जसलिए यह भेज स्विकार नहीं करना चाहिए क्या मतलब है मतलब ये है कि इस भेद से प्रेम न लगा वैठो लग जाता है तो लिमराज इससे भी लग जाता है प्रेम अरे खूब लगता है, हमें ही लग जाता है मजा आने लगता है, वो लिम माली हमारा दयालू तो प्रेम तो होई जाता है फिर इस भेद में बहुत मज़ा है अनीश्वरबाद में पिटाई बहुत होती है लेकिन भेद पुर्वग जो भखती है जब आस्रे का बहुत होता है जब उसकी कृपा का बहुत होता है उसकी नजर है हमारे उपर ऐसा महसूस होता है तो मज़ा आता है मज़ा आता है तो वहीं खड़े होने का मन होता है इस रो यार कहा आगे जाते हो भगवान भाष्यकर क्या बोलते हैं अरे फंस जाओगे ना स्वीकारिया चलो आगे इस भेद भाव में ज़्यादा देट तक न ठेहरो बोले अच्छा लग रहा है लग रहा है तो भी तो भी चलो ऐसे ही चलो जैसे छे बज़े की आरती पकड़नी हो और आनंद में कोश बहुत अच्छा रखता है आखिर वो आनंद में कोश है कोई दुख में कोश तो कहीं लिखा नहीं तो जम्मचारी लोग मारे बंदू लोग भाई तो फिर आनंद में कोश में आनंद में बोले अत्रईवत इस्ठामी और अत्रमात इस्ठा ना स्वीकारिया अच्छा लगने पर भी आद में अगर वो बंदन कहीं है तुँ है समसरण का प्रयोजक बन रहा है इसलिए भाई हटो यहां से चलो मुल्य महानद कैसे चलें अब कल चर्चा करेंगे आज 11 बज़े करक्षा नहीं होगी संद्या के लिए आप लोग वहीं पहुंचेगा कहां चर्च के उपर तो आज एक दिन और देख लेके हैं लेकिन आज आप लोग पकड़ लेना सादानी से सब रोज रोज व्याकरण की बली नहीं दे सकते हैं आज है शांते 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 हरी ओन स्रीगों प्योन महा हरी ओन हरी ओन हरी ओन रखर्ट या सोस्माँ इस्वर्ण इननको इनन इनन हर्ट इनन हर्ट झाल प्रतिया फट्समान तरण बिननक्षण प्ते नबार्यृ जया है। ज़र एंटु एक है जों जगाइद दिन टिनुटाए हुआ कर्या है। कि दो जो जगर जन ये हैए। झालाम झाला है। अन्य अटासर खाँन फ्लिए ताशर कि गुष्टाइब लेगे पर देखर हैं? हैं? पाजू पाली दिफाँ पाओ झाल झाल झाल